नमस्कार विद्यार्थियों, आज सबका स्वागत है Education Rise के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। और प्रिय विद्यार्थियों, आपका हिंदी का जो एग्ज़ाम होना है हिंदी साहित्य का, तो उसमें जो अलंकार वाला टॉपिक है वो अपन आज पढ़ेंगे इसमें, ठीक है ना। हिंदी साहित्य के जो अलंकार हैं वो अपन पढ़ेंगे और कम्प्लीटली आपको एक बार पूरा का पूरा रिवीजन हो जाएगा। तो इसका जो आपका हिंदी साहित्य का जो पहला अलंकार है वो है आपका उपमा अलंकार, ठीक है, उपमा अलंकार। तो आइए समझते हैं इसको विस्तार से समझते हैं उपमा अलंकार क्या होता है। उपमा अलंकार जो है इसमें होता क्या है कि उपमा दी जाती है, ठीक है, इसमें उपमा दी जाती है और इसमें, हाँ चलिए, तो यहाँ पे देखिए कि जब किसी विशेष गुण या स्वभाव की, क्या होता चाहिए, कोई विशेष गुण है या ऐसा स्वभाव है जिसकी समानता के कारण एक वस्तु या प्राणी की तुलना किसी दूसरी लोकप्रिय वस्तु के साथ की जाए, किसी समानता की का किसी समानता की वजह से एक वस्तु या प्राणी की तुलना किसी लोकप्रिय वस्तु के साथ की जाए तो उपमा अलंकार होता है। अर्थात उपमेय की उपमान से रूप, गुण और आकार प्रकार की समानता बताई जाए, ठीक है। किसकी समानता बताई जाए? उपमेय की। उपमेय कौन होता है और उपमान कौन होता है, इसको अपन अभी अच्छी तरह से समझेंगे। आपने देखा होगा कि आ, किसी की सुंदरता की जब तुलना करनी होती है तो विशेष करके चंद्रमा का उदाहरण दिया जाता है। किसी की आंखों की तुलना करनी होती है तो कमल या फिर या फिर आ, मछली के समान नेत्र, ऐसी उपमा दी जाती है, हिरण के समान, ठीक है ना। तो यहाँ पर जिससे से तुलना दी जाती है, जैसे चंद्रमा, तो वो तो हो गया उपमान, और जिसकी तुलना की जाए वो हो गया उपमेय। इसे अपन आगे अभी विस्तार से समझते हैं, एक बार फिर से ध्यान से आ, इसको समझेंगे, आगे बढ़ते हैं। तो इसमें क्या होता है कि उसकी तुलना दी जाए, रूप, गुण और आकार प्रकार की समानता बताई जाए तो वहाँ पर उपमा अलंकार होता है, वहाँ पर उपमा कहलाती है, ठीक है। समझिएगा वापस कि किसी प्रसिद्ध व्यक्ति, वस्तु या स्थान के साथ किसी प्राणी या आ, किसी वस्तु की जब तुलना की जाए समानता के कारण, तो वहाँ पर उपमा अलंकार होता है। एक उदाहरण से समझते हैं इसे, आप यहाँ पे देखेंगे, एक उदाहरण से अपन इसे समझते हैं। देखो यहाँ पे लिखा है, एक उदाहरण है, हाँ एक उदाहरण यहाँ पे दिया हुआ है कि सिंधु सा विस्तृत और अथाह एक निर्वासित का उत्साह। निर्वासित यहाँ पे भगवान राम की बात हुई है। भगवान राम जब वनवास गए थे तो उस समय उनका जो उत्साह था, उनके उत्साह, उनका जो उत्साह था, उनका उस उत्साह की तुलना यहाँ पे सिंधु से की जा रही है। सिंधु का मतलब समुद्र है, सिंधु का मतलब है समुद्र, ठीक है ना।
सिंधु का मतलब समुद्र, तो सिंधु सा, सा माने के समान, विस्तृत और अथाह, विस्तृत यानी विशाल, अथाह यानी जिसकी था नहीं है, गहराई है ना, गहरा। तो सिंधु के समान, समुद्र के समान विस्तृत और विशाल और गहरा एक निर्वासित का उत्साह, एक निर्वासित यानी भगवान राम, ठीक है ना। तो यहाँ पे निर्वासित जो है वो बात हो रही है भगवान राम की। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि निर्वासित राम का उत्साह सिंधु यानी समुद्र के समान विस्तृत और अथाह बताया गया है, अतः उपमेय उत्साह को उपमान सिंधु सा विस्तृत बताया गया है। तो उपमेय कौन हो गया? उपमेय हो गया यहाँ पे उत्साह, उपमेय हो गया उत्साह। और उपमान कौन हो गया? उपमान हो गया सिंधु सा, सिंधु सा माने समुद्र के समान, समुद्र के समान। तो समुद्र जो है वो यहाँ पे हो गया उपमान। आया आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। तो इस तरीके से आपको जो है वो उपमा अलंकार लिखना होता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, जो इसमें हम्म, फिर से बैक आएंगे, हाँ ये हो गया, ठीक है। अब देखो, अब यहाँ पर क्या करेंगे अपन, उपमा के अंग देखते हैं। तो उपमा जो होता है, उपमा अलंकार जो होता है उसके चार अंग होते हैं। इसे अच्छी तरह से समझिएगा, उपमा अलंकार के चार अंग होते हैं, इसे अपन अच्छी तरह से समझेंगे। पहला तो होता है उपमेय, पहला होता है उपमेय, वह वस्तु जिसकी तुलना की जाए, जिसकी तुलना की जाए, बस आपको ये शब्द याद रखना, जिसकी तुलना की जाए। और उपमान होता है जिससे तुलना की जाए, उपमान जिससे तुलना की जाए, ठीक है। अभी हमने देखा कि सिंधु सा और निर्वासित का उत्साह, तो उत्साह शब्द जो था वो उसकी तुलना की गई है सिंधु से, समुद्र के समान। तो समुद्र जो है वो उपमान था और उत्साह जो है वो उपमेय था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, यहाँ पे देखेंगे आप, इसके बाद में एक आता है वाचक शब्द, एक आता है आपका वाचक शब्द आता है। वाचक शब्द क्या होता है? वह शब्द जिससे तुलना प्रकट की जाए अथवा उपमेय उपमान के बीच संबंध स्थापित किया जाए। और इसमें ये चीजें आप याद रखना, परीक्षा में इसी से पकड़ में आएगा कि अलंकार कौन सा है, उपमा अलंकार है या नहीं है, कैसे पकड़ में आए। तो यहाँ पर जो शब्द दिए हुए हैं आपके सामने लिखे हुए हैं, सा है, सारिस है, सम है, समान है, समहु है आदि, ये कुछ ऐसे शब्द हैं जिन्हें अपन कहते हैं वाचक शब्द, और वाचक शब्द से ही अलंकार पकड़ में आता है। तो ये उपमा अलंकार के कुछ ऐसे वाचक शब्द हैं। नेक्स्ट है साधारण धर्म। तो साधारण धर्म क्या होता है कि जिस गुण की समानता के कारण उपमेय उपमान की तुलना की जाए, वो गुण जिसकी वजह से समानता दर्शाई जा रही है दोनों के बीच में, तो वो जो गुण होता है ना वो साधारण धर्म होता है, मतलब दोनों में कॉमन होता है। साधारण धर्म का मतलब होता है दोनों में एक समान होता है, दोनों में कॉमन होता है। तो उपमेय उपमान की तुलना की जाए, अर्थात वह शब्द जिससे एक समान रूप, गुण, धर्म आदि प्रकट होते हैं। दोनों में, उसमें भी है और उसमें भी है, दोनों की जो तुलना की जा रही है यानी उपमेय और उपमान, दोनों में वो चीज होनी चाहिए। जैसे उक्त उदाहरण में जो अपने देखा सिंधु सा विस्तृत और अथाह एक निर्वासित का उत्साह, तो हमने यहाँ पे देखा विस्तृत और अथाह शब्द उपमेय उपमान का एक सा गुण प्रकट करता है। मतलब कि वो जो समुद्र है वो भी विस्तृत और अथाह है, और वो जो निर्वासित व्यक्ति है उसका जो उत्साह है वो उत्साह भी कैसा है, विस्तृत और अथाह है। तो ये विस्तृत और अथाह दोनों में बताया गया है, इसलिए ये जो है ना ये हो गया दोनों का साधारण धर्म यानी कॉमन, दोनों में कॉमन है, इसलिए ये हो गया साधारण धर्म। तो आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। इसके चार भेद हमने देखे हैं। उपमा अलंकार के चार भेद होते हैं। पहला होता है, एक बार फिर से मैं आपको यहाँ पे दिखा दूं, नंबर एक, ठीक है, नंबर एक हमने देखा यहाँ पे, मैं यहाँ पे, हाँ, तो नंबर एक हमने देखा उपमेय, उपमेय, उपमेय अर्थात जिसकी, जिसकी, ठीक है, जिसकी तुलना की जाए। दूसरा हमने देखा उपमान, दूसरा हमने देखा उपमान, उपमान माने जिससे, है ना, जिससे, जैसे चंद्रमा, जैसे समुद्र, जैसे सिंधु, ठीक है, उपमेय उपमान। वाचक शब्द, तीसरा है अपना वाचक शब्द, वाचक शब्द मतलब जिस शब्द से, जिस शब्द से प्रकट की जाए, जैसे सा, सारिस, सम। और चौथा है साधारण धर्म, यानी दोनों में कॉमन, साधारण धर्म यानी दोनों में कॉमन, साधारण, साधारण धर्म। तो ये चार इसके अंग हैं, ध्यान रखना, ये चारों जो है क्या है भाई, ये ये उपमा के अंग हैं, उपमा के अंग, ये चारों उपमा के अंग हैं, ठीक है। अब देखिए, अब अपन आगे बढ़ेंगे और इसको और विस्तार से जानते हैं। उपमा के भेद, अभी हमने देखा उपमा के अंग चार अंग होते हैं, और उपमा के भेद जो है तो इसमें उपमा के दो भेद हैं भाई, उपमा के आ, इसके तीन भेद हैं, उपमा के तीन भेद हैं, ठीक है, दो नहीं है, इसके तीन भेद हैं। तो उपमा अलंकार के तीन भेद हैं, और तीन में पहला है पूर्णोपमा, मतलब पूर्ण उपमा, जहां पर जहां उपमा के उपयुक्त चारों अंग उपस्थित होते हैं। जिस उदाहरण में उपमा अलंकार के चारों ही अंग उपस्थित हो, कौन से चारों अंग? उपमेय, उपमान, वाचक शब्द और साधारण धर्म, तो वहां पर जो है वो पूर्णोपमा अलंकार होता है। पूर्ण उपमा, देखो नाम से स्पष्ट है, पूर्ण उपमा, पूर्णोपमा मतलब पूर्ण धन उपमा, तो इससे क्या बनता है, ये हो गया पूर्णोपमा, नाम से स्पष्ट है पूर्णोपमा। तो इसमें क्या होता है कि इसके चारों अंग उपस्थित होते हैं। नेक्स्ट है लुप्तोपमा, लुप्त उपमा, जहां उपमान के उपयुक्त चारों अंग में से एक भी अंग अगर लुप्त हो जाए तो वहां पर होता है लुप्तोपमा, इस नाम से स्पष्ट है लुप्त उपमा।
लुप्त धन उपमा, मतलब कोई न कोई अंग इसका लुप्त होगा, कोई न कोई अंग इसका गायब होगा। तो चारों में से एक अंग भी अगर लुप्त हो जाए तो वो होता है लुप्तोपमा, लुप्तोपमा। और नेक्स्ट है मालोपमा। जहां एक उपमेय के लिए अनेक उपमानों की योजना की जाए वहां पर मालोपमा अलंकार होता है। याद रखने के लिए मालोपमा मतलब माला माल, मतलब बहुत सारे उपमान जिसके लिए उपस्थित हो, जिस उपमेय के लिए बहुत सारे उपमान उपस्थित हो वो होता है मालोपमा। तो इस तरीके से हमने देखा इसके तीन भेद जो है वही वो हमने यहाँ पे देख लिए, ठीक है। तो हाँ, अब यहाँ पे देखिए एक उदाहरण हम देखते हैं। एक उदाहरण आपके सामने लिखा हुआ है, एक उदाहरण लिखा हुआ है आपके सामने कि जैसे कि एक मिनट रुकना, हाँ, तो यहाँ पे देखिए उदाहरण लिखा है कि हिरनी से मीन से सुखंजन समान चारु अमल कमल से विलोचन है ये तुम्हारे। तो देखो किससे, हिरनी से, मीन से और सुखंजन से, यहाँ पे तीन उपमान लिए गए हैं। तो उक्त उदाहरण में आंख यानी उपमेय जो है, है ना, उपमेय किसकी बात हो रही है, अमल कमल से विलोचन है ये तुम्हारे, विलोचन यानी आंखें। तो आंखों के लिए यानी आंख उपमेय एक है, उपमेय एक है और इस एक उपमेय के लिए के लिए हिरनी, मीन यानी मछली, खंजन एक पक्षी होता है और कमल उपमान लाए गए हैं। तो कितने उपमान लाए, चार उपमान लाए, चार, ठीक है। हिरनी से, मीन से, सुखंजन समान चारु अमल कमल से। तो यहां पर आता एक साथ चार वस्तुओं से तुलना कर नायिका की आंखों की सुंदरता बताई गई है, अतः इसे मालोपमा कहेंगे। यहां पर कौन सा उपमा अलंकार हुआ, यहां पर मालोपमा उपमा अलंकार हुआ, ठीक है। चलिए हाँ आगे बढ़ते हैं। तो देखो इस तरीके से, तो ये तो हो गया पूरा। हमने देखा यहाँ पे, मैं एक बार फिर से आपको रिवाइज कर दूं कि हमने क्या क्या देखा है। हमने देखा उपमा अलंकार, उपमा कहाँ पर होता है, उपमा अलंकार वहाँ पे होता है जब किसी गुण वस्तु, किसी व्यक्ति वस्तु के गुण या किसी ऐसी के आदि के द्वारा अगर समानता प्रकट की जाए, है ना, उपमेय और उपमान में अगर समानता प्रकट की जाए तो वहां पर जो है वो उपमा अलंकार होता है। उपमा के अंग हमने देखे चार अंग होते हैं और उपमा के भेद देखे हमने तीन इसके भेद होते हैं। मैं आशा करता हूं आपको शायद अच्छी तरह से टॉपिक समझ में आ गया होगा। इसकी पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगी, लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ ले लीजिएगा। और नेक्स्ट जो अलंकार है उसको अपन अगले वीडियो में पढ़ते हैं। जल्दी ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, थैंक यू।